नमस्कार आप देखरें लाइफ सिटीज मैं हूँ गरिमा भारती विधायक असोक सिंह हत्याकांड मामले में सजायाफ्ता महराज गंज के पुर्व सांसत प्रभुनाथ सिंह इन दिनों जेल से बाहर निकले हुए हैं उन्हें जेल से बाहर क्यो निकाला गया है किस कारण से बाहर है और जो भी मामले में पूरी बात है वो हम हमारे स्ङ्योगी परंवीर से जानेगे परंवीर क्या है पूरा मामलाइए देखिए जो पुरुव सांसत प्रभुनाथ सिंह है उनके मा का नीधन हो गयाक है तो अपन मालुम ही होगा कि पूरी विधायक थे असोक सिंग हत्याकान में वह हाजारी बाग जेल में प्रवनाज सिंग और उनके छोटे भाई दिनेनाज सिंग सजा यापता थे तो इसको लेकर वह बाहर निकले वह जैसे ही जेल से बाहर निकले तो उस टाइम उनका जो पूरा काफिल जो चपरा से लोग थे उनके चाहने वाले लोग पहुंचे थे उनको वहां से रिसीब किया घया फिर वह अपने जो उनका पैत्रिक गाव मसरक वहाँ पहुंचे जैसे ही परवनाज सिंग चपरा के मसरक में पहुंचे उसके बाद जितने भी आस-पास के उनके जो करीबी हैं और चाहने वाले लोग हैं वो लोग वहां पहुचने लगें और एक तरह से भीड जूट गिया फिर लोगों ने उनका हाल जाना वो भी लोगों से हाल जाल पूचते रहें और उन्होंने इस दौरान अपने मा के सरात कारेकरम में सामिल होने के लिए लोगों को नियोता भ कि आप इसे प्रहुना चेजियों होगा कि आप पर्हुनान सिंह एक एसे नाम है जिसको जिसकी पहचान की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि एक तरह से कितने कई दवा वह महराजकंसे सांसद रह चुके हैं और उनकी बिहार की राजनीति में बाहुवली के तौर पर जाना जा वहीं जो उनके बेटे हैं रंधीर सिंग भी चप्रा से विधायक राज चुके हैं उनके छोटे भाई जो हैं अभी केदार नाज सिंग अभी बनियापूर विधानसवाचेतर से विधायक हैं तो इन चीज इन सब बातों को आप देखते हुए समझ सकते हैं तो वहीं जो उनके अभी बेटे थे रंधीर सिंग वह इस बार राजत के टिकट से महराजगन से चुनाव ले रहे थे सांसवादगा लेकिन वह चुनाव हार गये थे वहीं जो बिधायक असोक सिंग हत्याकांड का जो मामला है उनकी हत्या 1995 में हुई थी यहीं पटना में बं मार के उनकी हत्या कर दी गई थी तो इसी मामले में प्रभुनाज सिंग और उनके छोटे भाई दिनेगनाज सिंग अभी सजायापता है अब इस बात को समझ सकती है कि उनका राजनितिक दबदवा इतना था कि जब यहां पर पटना हाई कोट में केस चल रहा था उसको करके हजारी बाइबाग कोटे में ट्रांसपर कर दिया गया पटना से तो इस इस बातों को आप देख सकती है और उनका मा का नीधन हो गया है जो उनका स्राथ कारिकरम है 29 दिसंबर को है इसमें सामी होने के लिए वो बाहर निकले हुए है मतलब मुख्यकार उनके बाहर नि जो की अशोक सिंग हत्यकांड मामने में सजायाफता है वो इन दिनों जेल से बाहर है उनके बाहर होने का कारण है उनकी माता का श्राथ कर्म जो की 29 दिसंबर को होने वाला है आप लाइव से 30 देखते रहिए अगर आप हमें फेस्बुक के माध्यम से देख रहे हैं तो अगर आप ये विडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले धन्यवाद